Welcome to the throttle customs. तो आज हम जो वीडियो बनाने जा रहे हैं, ये वीडियो है मेरी इक्विपमेंट्स का। इसमें जो मैं कैमरा यूज़ करता हूँ, जो मैं माइक्स यूज़ करता हूँ, जो gloves में यूज़ करता हूँ, जो गिम्बल में यूज़ करता हूँ, जो हेलमेट और जो मेरा laptop है और ये tripod, इन सारी चीज़ों का मैं आज आपको रिव्यू देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारा जो action camera है उससे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा action camera है और ये है S J six legend legend करके आता है, एस जे कंपनी का है, एस जे कैम कंपनी करके नाम है इसका। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा जो है action camera है। इसको मैं अपने हेलमेट में भी यहाँ पर ऐसा माउंट करके यूज़ करता हूँ Motovlogging के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पर हेलमेट में माउंट कर दिया है और इसको मैं Motovlogging के लिए यूज़ करता हूँ। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, इसको हम साइड में रख देते हैं। अब जो हमारा microphone है वो हम कौन सा यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Grignaro का है जे थर्टीन करके microphone है, इसको मैं यूज़ करता हूँ। मैं आपको इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का इसका केस आता है और इसमें ये देखिए दो दो हमारे माइक हैं और एक ये जो है रिसीवर है। ये हमारा सी टाइप रहता है, तो ये जो है फ़ोन में लग जाता है और इन दोनों माइक से रिकॉर्डिंग हो जाती है। इस प्रोडक्ट की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है, आप वहाँ से भी ये प्रोडक्ट जाके देख सकते हैं। तो ये हमारा वायरलेस वायरलेस माइक था। उसके बाद हमारा ये जो है पॉडकास्ट माइक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इससे ही हम हमारी वॉइस जो है वो रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो ये मोआनो कंपनी का है और इससे हम इस मोआनो कंपनी का ए थ्री करके आता है, वो पॉडकास्ट माइक है, इससे ही हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसके अलावा एक और जो मेरे पास माइक है, ये जब हमने स्टार्टिंग करी थी हमारी जर्नी, तो ये बोया वाई बी वन आता है। ये बोया कंपनी का जो माइक माइक है, बोया बी वाई एम वन करके आता है। तो स्टार्टिंग में हमने यूज़ किया था। तो अगर आप अभी व्लॉगिंग स्टार्ट कर रहे हैं तो आप ये माइक यूज़ कर सकते हैं, अच्छा माइक है। वन थाउजेंड के अंदर ये माइक आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर हम इस Grignaro के इस माइक के प्राइस की बात करें तो ये लगा आप लगभग आपको टू थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ से टू थाउजेंड के बीच में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं हमारे जो गिम्बल है, तो जो हमारा गिम्बल है वो हम यूज़ कर रहे हैं डी जी आई कंपनी का ऑस्मो मोबाइल सिक्स करके। तो ये जो गिम्बल है ये लेटेस्ट वर्जन है अभी डी जी आई में। तो यहाँ पर मैं आपको इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है हमारा गिम्बल है और इसको, इसका एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो भी हमने हमारे चैनल पर डाला हुआ है। तो इसकी जो पूरी वर्किंग है वहाँ पर आप जाके इसकी पूरी वर्किंग देख सकते हैं। तो ये था हमारा गिम्बल और ये गिम्बल आपको लगभग फिफ्टीन थाउजेंड का प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। लिंक इसकी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ पे जाके इसको देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हमारा जो हेलमेट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है स्टील बर्ड का हेलमेट है। Steel bird H B H seventeen करके ये हेलमेट आता है और इस हेलमेट को स्टील बर्ड रोबोट हेलमेट भी बोला जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोबोट हेलमेट ये है और ये काफ़ी अच्छा हेलमेट है, ज़्यादा भारी भी नहीं है। और यहाँ पर इसमें हमने जो है माउंट भी यहाँ पर पेस्ट करके रखा है। ये जो माउंट है हमने इसको एरोलाइट से चिपकाया है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में वीडियो देखना हो तो वो भी आप कमेंट करिए, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और कमेंट में भी लिंक दे दूंगा। तो ये हमारा हेलमेट था और इसका प्राइस आपको लगभग लगभग 1800 से 2000 के रेंज में देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करें कि मेरी एडिटिंग मैं किससे करता हूँ तो ये हमारा एसर का laptops है और ये एसर का जो है आप देख सकते हैं एसर एस्पायर सेवन laptop है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मैं laptops यूज़ करता हूँ एसर एस्पायर सेवन laptop है और इसमें ग्राफिक कार्ड्स भी है। और यहाँ पर आपको जो बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स रहते हैं जैसे प्रीमियर प्रो है वो उसमें मैं एडिटिंग करता हूँ तो इस laptops में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर आपको एडिटिंग करना है तो आप ये laptops बहुत आसानी से ले सकते हैं और बहुत अच्छी से स्मूथ इसमें वर्किंग रहती है। और अगर हम बात करें हमारे ट्राईपॉड की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ट्राईपॉड है ये मेरा डिजिटेक का है और जो कैमरा होल्डर है वो एक्शन प्रो का है। इन दोनों प्रोडक्ट्स की लिंक्स भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं, आप वहाँ से जाके इन प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं। और यहाँ पर हमारी एक प्रोडक्ट रह गया था जो कि है मेरे gloves. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये होंडा के gloves हैं और ये बोल सकते हैं इंटरमीडिएट लेवल के gloves हैं। तो ये gloves मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ और इस इस प्रोडक्ट का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये था एक कंप्लीट रिव्यू वीडियो जो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करता हूँ। तो आप भी इन प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं और अगर आप चाहें, अगर आप Motovlogging करना चाहते हैं या फिर आप टेक्निकल रिव्यू करना चाहते हैं, इंफॉर्मेशन बेस्ड रिव्यू करना चाहते हैं तो आप इन प्रोडक्ट्स को यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो मोबाइल फ़ोन में यूज़ करता हूँ वो वन प्लस का फ्लैगशिप मोबाइल फ़ोन रहता है। तो आप किसी भी ब्रांड का एक फ्लैगशिप फ़ोन ले सकते हैं जिसका कैमरा अच्छा हो और उसमें एटलीस्ट फोर के रिकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर फोर के रिकॉर्डिंग नहीं है तो वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल पे सिक्सटी एफ पी एस के साथ आपको रिकॉर्डिंग वहाँ पर आ, मिलना चाहिए। तो ये था हमारा एक कंप्लीट रिव्यू हमारे प्रोडक्ट्स जो हम यूज़ करते हैं। So thank you for watching and do subscribe our channel.